लिजिये सामयीन शिरी कैसिक इसलामिक और संजे अगरवाल जी पेश कर रहे हैं एक शहरे बनारस का सच्चा वाकया जिसका उन्वान है तवायफ से मुहबत जिसमें एक तवायफ है और एक सोला साल का लड़का है जो तवायफ को एक दिन देख लेता है और उसका दीवाना हो जाता है तवायफ इतनी खुबसूरत है जो भी उसे देख लिया करता है वो उसका दीवाना हो जाता है लेकिन इस लड़के का और इस तवायफ का इस वाके में आखिर में क्या अंजाम होगा सामयिन मुलहिज़ा करें शायर हैं खुर्शीद रसूल भी आवाजे हैं दिलवर मिराज बदायूनी रिकॉर्डिंग किये हैं गुलाम साबिर साहब ने और सयोजक मुसर्रत अली जी अली जी सामयिन मुलहिज़ा करें तवायव से मुहबत खुर्शीद पेश करता हूँ इक साच इबारते खुर्शीद पेश करता हूँ इक साच इबारते खुर्शीद पेश करता हूँ इक साच इबारते कोठे पे रहने वाली तवायव से मुहबते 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 एक नोजवाने लड़के की उस पर बड़ी नजर चेहरे को उसके देखकर दिल पर हुआ असर घुसनों जमाले देखकर दीवाना हो गया दुनिया के हर खयाल से बेगाना हो गया नासुपकली चमन में वो ताजा तरीन थी देशा थनाच गान का बेहद हसीन थी कोठे की छट पर बैठ थी आकर वो सुबह शाम उस माहेरू का तोस को ये रोज का था काम लड़के के दिल को भा गई सूरत वो चांद सी उसके बगैर बदनुमा लगती थी जिंदगी कर बैठ था मुस्तरत था वो सब घर का अपने काम आखों से उसको देखता करता था ना कलाम उसके तिलो तिमाख पर छाई थी मैं जबी लगता न कोई तूसुरा उस शोख उसे हसी दूबा हुआ था लड़का तवा ब्यफ के इश्क में खोया हुआ बो रहता तवा ब्यफ के इश्क में मजनू की तरहा हो गई उस लड़के की हालत मजनू की तरहा हो गई उस लड़के की हालत कोठे पे रहने वाली तवा यफ से मुहबते कोठे पे रहने वाली तवा यफ से मुहबते कोठे पे रहने वाली तवा यफ से मुहबते देखिये ये लड़का कॉलेज में पढ़ रहा था लेकिन ये उस तवायफ को जब देखता है तो उसके इश्क में इतना खो जाता है कि ये अपनी पढ़ाई लिखाई सब भूल जाता है और माबाप जब इसे देखते हैं कि हमारा बच्चा उदात रहता है माबाप काफी परेशान होते हैं लेकिन आगे इस बंद में इस लड़के का क्या होता है मुला है जगने कॉलेज का इस्टूटेंट था पढ़ने में होशियार होता शरीफ लड़कों में उस लड़के का शुमार दिल उसका पढ़ने लिखने से अब दूर हो गया वो दिल के हाथों दोस्तों मजबूर हो गया पागल था उसके इश्क में वो देखता जिधर सूरत हसी तवायफ की आती उसे नजर ये सोचता था हर घड़ी आखिर मैं क्या करूँ किस तरह जाके रूबरू मैं बूबू से मिलूँ लड़के में पढ़ने लिखने से दिल को हटा लिया उस शोफ में जबीनी को दिल में बसा लिया धरवाले कश्मा कश्मे थे लड़के को क्या हुआ भूमसुम ये लड़का रहता है क्या है ये माजरा छाया हुआ था इश्क का उस पर हुमार था एक पैकरे हसीन से लड़के को प्यार था सब आनु बानु शान को निसमार कर दिया दीवानिगी के रोग को तैयार कर लिया तवा यक से बात करने की होती न थी हिम्मत पोठे पे रहने वाली तवा यक से मुहाबत कोठे पे रहने वाली तवा यक से मुहाबत कोठे पे रहने वाली तवा यक से मुहाबत चर्चा था सारे शहरु में तवा यपके हुस्म का उड़ जाते हो शुपा खुदा जो उसको देख रुता आगे क्या होगा दोसको सुन लोगे जल्द तर दीवा न कोई है मेरा तवाय अफ़ती दे खबर जो चाहता जुबा से इकरार ना किया पागल थलड का प्यार का इजहार ना किया छट पर तवाय अफ़ आती थी मामूल रोज का इक बार उस तवाय अफ़ से ना बात कर सका जब तक न देख लेता था धोता था बेकरार हर रोज अच्छे मौके का करता था इंतिजार खुशियों की उस दीवाने पर परसात हो गई घर से जो निकला राह में मुलकात हो गई हिम्मत जुता के सीने में कहता था दिल नशी मैं तुम से प्यारे करता हूँ दिन रात हर घड़ी परसों से मैंने आपका दीदार है किया अब आके अपने प्यार का इजहार है किया दिल में नजर में बस गई है आपकी सूरत दिल में नजर में बस गई है आपकी सूरत तोठे पे रहने वाली तवा यपसे मुहबत तोठे पे रहने वाली तवा यपसे मुहबत तोठे पे रहने वाली तवा यपसे मुहबत वो तवायफ जब लड़के की मुह से ये बात सुनती है वो लड़का कहता है मैं तुम से बहुत मुहबत करता हूँ और मुझे ऐसा कोई मौका नहीं मिला जो मैं आपसे अपनी मुहबत का इजहार करता लेकिन वो तवायफ उस लड़के की जब बात सुनती है तो कहती है कि देखिए मैं एक तवायफ हूँ ये दुनिया वाले मुझे तुम्हारा नहीं होने देंगे क्योंकि मुझे लोग बुरी नजरों से देखते है तो वो लड़का कहता है मैं कुछ नहीं जानता मैं तो बस कितना जानता हूँ कि मैं तुम्हें दिलो जान से जादा प्यार करता हूँ और तुम्हारे इश्क में दीवाना हो बैठा हूँ तो वो तवायप कहती है उस लड़के से के चलिये ठीक है तुम मेरे लिए इश्क में क्या कर सकोगे और वो लड़का वहां से घर जाता है और क्या करता है मुला ही सगरे सुनकर ये बात ये लड़के की तवायप ने ये कहा कोठे की मैं तवायफ हूँ तुमको नहीं पता गंदी नजर से देखते दुनिया में हैं बशर धंदा ये करने वाली है कहते हैं देखकर हमको पुरी निकाहों से दुनिया है देखती खुश हो के फिर भी काटते हम अपनी जिंदगी दुनिया में जिस मुनोचने वाले हैं बेशुमार मुझबत नसीबू नारी से कर सकता कौन क्यार लड़के से बोली जाईए खुद को संभालिये दिल से मेरे खयाल को अपने निकालिये लड़का ये बोला आप पर पुर्बा है जा मेरी कैसे जियूंगा आप दिन हो मेरी जिंदगी इजहार मेरे प्यार का कर ली जिये कुबूल मुझबत से चाहता हूँ तुम्हें जाऊं कैसे बोल हस कर हसी तवाय अपने लड़के से तब कहा अब मेरे बासिते सुनो तुम कर सकोगे क्या मैं वो करूगा दुनिया को हो जाएगी हैरत मैं वो करूगा दुनिया को हो जाएगी हैरत कोठे पे रहने वाली तवा यपसे मुहबबते वो लड़का बड़ा कोशिश करता है लेकिन तवायफ नहीं मानती है और वो कहती है कि मैं एक तवायफ हूँ देखो ये दुनिया तुम्हें मेरा नहीं होने देगी और नहीं मुझे तुम्हारा होने देगी तब वो लड़का इश्क के जुनूर में उस तवायफ से क्या कहता है मुलाईजगरे पल पल तु मुहबबत को मेरी याद करेगी जब तुझसे बिछड जाऊंगा परियाद करेगी तोड़ा है दिल ये तुने अब मेरा बेवफा ये बेरुखी हम दोनों को बरबाद करेगी अब सुनिये आगे दोस्तो लड़के ने क्या किया तवायफ से बाते करके वो घर अपने आ गया चेहरा था उसकी आँखों में उस मेह जबीन का दिल में खयाल उपस गया बेहत हसीन का ऐसा किया किसीने न वैसा करूंगा मैं जाहू सुनगे मिसाल पे पुरबा करूंगा मैं हर गिजिना उसके साथ में धोका करूंगा मैं जो कुछ करूंगा इश्क में अच्छा करूंगा मैं उस नौजवा के सर में के सौदा समा गया पागस के आशिकी के उस किसे को लिख दिया लिखा था खत में इश्क का एहबाल बर्मला मैं बूब को मैं देता हूं इनाम जान का देता हूं उसके प्यार में खुश होके अपनी जा ये है हमारी सची मुहाबत का इंताहा मरने के बाद खत उसे पढ़कर सुनाईए हासी लगाके मरता हूं उसको बताईए मैं साथ लिये जाता हूं तेरे प्यार की दोलत मैं साथ लिये जाता हूं तेरे प्यार की दोलत मैं साथ लिये जाता हूं तेरे प्यार की दोलत कोठे पे रहने वाली तवा यपसे मुहाबत कोठे पे रहने वाली तवा यपसे मुहाबत कोठे पे रहने वाली तवा यपसे मुहाबत सामेन वो लड़का उस तवायव के इश्क में भासी लगा कर मर जाता है लेकिन मरने से पहले वो एक खत लिखता है और उस खत में लिखता है के मेरे जनाजे को मेरे महभूब की गली से निकालना यानि उस तवायव की गली से निकालना ताके वो ये देख ले के मैंने उसके इश्क में क्या क्या किया यानि इतना किया के अपनी जान दे दी और वो मरते दम तक मुझे याद रखे आगे क्या होता है मुलाई सके खत में लिखी बसीयते यारो ना टालेना माशुक की गली से जना जानिकालेना लड़के ने अपनी जान दी हंगामा मच गया ये सुनके पूरे शेहर में पोहराम मच गया पहुची खबर ये थाने में तब आ गई पुलिस सूली पे लटकी लाश थी घबरा गई पुलिस खत देखा थानेदार ने एहबाल था लिखा जो वारदात गुजरी थी अब सर समझ गया लड़के ने की है खुदकुशी थी इश्क की तपिश पुरन पुलिस ने डाल दी कोटे पे थी तपिश पुहुची पुलिस तवायफ को गिरिफतार कर लिया उस दिल नशी ने इश्क का इकरार कर लिया तेरी बजा से माहिरू लड़का ये मर गया दोका दिया है प्यार में तेरी है ये खता इलजाम तुझुपे कतल का कैसे बचाएगी दुनिया में तू किसी को भी क्या मुह दिखाएगी एक लोटा बेटा चल बसा है तेरी बदोलत एक लोटा बेटा चल बसा है तेरी बदोलत पोठे पे रहने वाली तवा यपसे मुहबबते तवायफ ये थाने दार से कहती थी बार बार अपसोस उसको मौत का आखे थी अश्क बार ये हद वो प्यार करता था मुझे को न थी खबर एक रोज उसके प्यार को लग जाएगी नजर उसकी कुसूर बार हूँ मन्जूर है सजा मैं उससे तूर हो गई है ये मेरी खता इक बार उसको देख लूँ एहसान कीजिए कोठे की छट पे जाओं मैं ये मान लीजिए खुद को मैं उसके इश्कों में सरशार कर सकूँ मैं बूबू का मैं आखरी दीदार कर सकूँ देती हूँ उसके प्यार का मैं तुम को वास्ता ये सुनके उस तवायफ से अफसर ने कह दिया मेरी तरफ से अब तुझे मिलती है इजाज़त हसरत है दिल की देख ले मैं बूबू की मैयत धोका दिया तो इसका भी अंजाम जान ले भागे की छट से मोत है किना मुझान ले कानून इसकी दे नहीं सकता है इजाज़त कानून इसकी दे नहीं सकता है इजाज़त कोठे पे रहने वाली तवा यपसे मुहबत कोठे पे रहने वाली तवा यपसे मोहबते सामेन अजरात इस आखरी बंग में खुर्शीद रसूल भी क्या कहते हैं मुलाहिसा करें वो लड़का जो खत लिख जाता है और उस खत में सारी बात लिख देता है वो दरोगा जब पढ़ता है तो वो दरोगा उस तवायफ को ओठे पर जाकर ग्रिफतार कर लेता है और वो तवायफ से कहता है के तेरी वजा से ये लड़का मरा है अब तुझे सजा मिलेगी लेकिन वो तवायफ कहती है दरोगा से के मुझे उस लड़के की अब सूरत दिखा दीजिए और आगे वो तवायफ क्या करती है उस लड़के के इश्क में मुलाहिज़ करें सिंगार करने बैठी थी फोरण वो हम नशी सजने में अपने करती थी कोई न वो कमी तुलहन की तरहा सजती तवा यफ्थी दोस तो क्या होगा इसका माजरा अब होर से सुनो किस दरजा वो हसीन थी सूरत वो चांद सी छट पर खड़ी थी जैसे हो आगाश की परी शादी का जोड़ा अपने बदन पर सजाए थी दिल में नजर में इश्क की शम्मा जलाए थी बदला है कैसा देखिये तकदीर ने निजाम हैरत से उसको देखने लगते थे खासवाम आया जनाता उसकी ही कली में था जिस घड़ी मैयत पे उस्तवायफ की जिस तमु नजर पड़ी मारी छलांग कोठे से नीचे वो गिर गई अफसोस सट अफसोस तवा द्यफ भी मर गई जिन्दा थे मिलना पाए थे अब शाद हो गए दुनिया की पंदिशों से भी आजाद हो गए फुरशीद दोनों हो गए इस दुनिया से रुफ सत फोटे पे रहने वाली तवा यफस मुहँपत तोठे पे रहने वाली तवा यख से महुबदे